हेलो प्यारे बच्चों, इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। लोहे की एक तार की लंबाई एल वन, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए वन व प्रतिरोध पाँच ओम है। तो सबसे पहले हम एक तार बना लेते हैं जो कि बेलनाकार रूप में होता है। तो एक हमने तार का पार्ट ले लिया। तो इसकी लंबाई जो है एल है और इसका जो अनुप्रस्थ काट है इसका क्षेत्रफल मतलब जो है हमारे पास ए वन, ए बराबर है pi R one pi R square, ये दिया हुआ है इसमें। इसका ताप बिना बदले इसकी लंबाई दोगुनी कर दी जाए। तो पहली कंडीशन में हमारे पास यहाँ पे इसकी लंबाई एल वन बराबर एल, इसका क्षेत्रफल अनुप्रस्थ काट का ए वन बराबर ए और इसका आर वन जो प्रतिरोध दिया हुआ है वो दिया हुआ है पाँच ओम ओमेगा। अब दूसरी कंडीशन में हम इसकी लंबाई बदल देते हैं, इसकी लंबाई बदल दी गई है, यानी ये कर दी गई है टू एल। अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल यानी लंबाई एल टू बराबर टू एल, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए टू मुझे मालूम नहीं है, are to मुझे मालूम नहीं है। क्योंकि तार वही है और उसको खींचकर डबल कर दिया गया है लेंथ में, लंबाई में, तो तार का आयतन समान रहेगा, आयतन में कोई कमी नहीं की गई है। तो प्रथम स्थिति में आयतन, चूंकि आयतन दोनों स्थितियों में समान है, अतः वी वन बराबर we to. और किसी तार का आयतन क्या होता है, उसकी लंबाई गुणा उसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। तो लंबाई एल वन ए वन बराबर एल टू ए टू। तो यहाँ से एल वन मेरे पास एल है, ए वन मेरे पास ए है, एल टू मेरे पास टू एल है और ए टू मुझे निकालना है। तो एल से एल कट जाएगा तो ए टू आ जाएगा मेरे पास ए वन बटे दो। तो इस तरह से तो हमने ये निकाल दिया ए टू बराबर ए, ए बटे दो। अब हम जानते हैं तार का प्रतिरोध या विशिष्ट प्रतिरोध कहेंगे इसको।
विशिष्ट प्रतिरोध। तो किसी धातु का विशिष्ट प्रतिरोध समान रहता है, चाहे उसकी लंबाई बदल दें, अगर धातु समान है तो विशिष्ट प्रतिरोध प्रत्येक स्थिति में समान रहेगा। तो ये होता है रो बराबर आर ए अपॉन एल। तो पहली कंडीशन में भी वही धातु है, दूसरी कंडीशन में भी वही धातु है, तो दोनों ये बराबर होंगे। तो ये रो तो बराबर ही रहेगा, rho R one A one upon L one और रो बराबर R two A two upon L two. भले ये इसकी एरिया बदल जाए, क्रॉस सेक्शन एरिया बदल जाए, लेंथ बदल, लंबाई बदल जाए, लेकिन इसके ये समान ही रहता है। तो यहाँ से इन दोनों को बराबर रखेंगे, आर वन ए वन बटे एल वन बराबर आर टू ए टू बटे एल टू। अब यहाँ दिए हुए मानों को रख देंगे। आर वन हमारे पास पाँच ओमेगा था, ए वन मेरे पास ए था, एल वन मेरे पास एल थी, आर टू मुझे निकालना है, ए टू मेरे पास ए बाई टू आ चुका है, ए बाई टू निकालने के बाद, और एल टू मेरे पास टू एल है। तो एल से एल कट जाएगा बराबर में, क्योंकि गुणा में है, यहाँ ए से ए कट जाएगा, यहाँ पाँच बचेगा, यहाँ आर टू बटे दो और दो और दो का गुणा हो जाएगा तो ये हो जाएगा चार। तो जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आर टू बराबर हो जाएगा पाँच गुणा चार ओमेगा यानी बीस ओमेगा, तो प्रतिरोध आ जाएगा उसका बीस ओमेगा। तो इस तरह से लंबाई दुगनी करने पर प्रतिरोध जो है चार गुना हो गया। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ आया होगा। वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को शेयर एवं सब्सक्राइब भी कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।